हमारा संबंध करीब करीब 24-25 साल पुराना है और हम दिल्ली में एक छोटे से कार्यक्रम में मिले थे, एक शुद्धि का कार्यक्रम था, और तब से यह संबंध एक रूपता में ऐसा तब्दील हुआ कि आज मैं PATANJALI YOGPEETH और वात्सल्य ग्राम इन दो संस्थाओं के अंदर एकत्व को देखता हूँ और दीदी में अपने ही स्वरूप को देखता हूँ। एक बार पूरे PATANJALI YOGPEETH परिवार की ओर से उनको पुनः बहुत बहुत प्रणाम वंदन है। हमारे सारे सारे सेवाव्रती भाई, हमारे सारे ब्रह्मचारी जो अष्टाध्यायी से लेकर के काशी का महाभाष्य दर्शन और वेद वेदांगों का अध्ययन कर रहे हैं, और सारी बेटियाँ जो अष्टाध्यायी महाभाष्य और सारे शास्त्रों का अध्ययन पूज्य गुरुदेव के संरक्षण में और बहुत ही हमारी विदुषी बहन सविता जी के नेतृत्व में और बहन सुमन जी की छत्र छाया में सब बेटियाँ आगे बढ़ रही हैं। सब बेटियों के लिए जो है अब दीदी माँ जो है वो बड़ी माता जी अब अब मेरे से कह रहे कि मूछू वाली माता जी इधर बैठी। तो आचार्य आचार्य के गुरु के हमारे यहाँ कई रूप बताए हैं और आ, माता उसका रूप होता ही है, उसका तो एक बहुत गहरा नाता होता है। तो दीदी माँ को सब यहाँ के आचार्य कुलम के छोटे बच्चों से लेकर के सेवाव्रती गुरुकुलम तक के, अब आप सहस्त्र पुत्री हो चुकी है। एक हजार से ज्यादा बेटा बेटियाँ आपके यहाँ हैं और अब और बढ़ने वाले हैं। तो फिर अगले साल आप फिर मिलेंगे तो ये और बढ़े भी मिलेंगे आपको। और देखो ये जो सेवा का अनुष्ठान है और जो ऋषि ज्ञान परंपरा को आगे बढ़ाने का अभियान है, मैं बार-बार कहता हूँ हमें ऋषियों के प्रति गौरव तो रखना ही है, लेकिन आपको ऐसा बनना है कि आपके होने से भगवान के होने का एहसास हो और आपके होने से ऋषियों के होने का एहसास हो। ऐसा आपको बनना है कि आप पतंजलि के मूर्त रूप हैं। गौतम कणाद जैमिनि पाणिनि अत्रि भृगु वशिष्ठ के आप प्रतिरूप हैं। आप सीता लक्ष्मी दुर्गा सरस्वती के गार्गी मदालसा के आप प्रतिरूप हैं और आप उस शाश्वत के प्रतिनिधि हैं। आप स्वयं अमृत पुत्र हैं, तो आपके भीतर से वो भगवत्ता जीवंत दिखे, इस रूप में आपको बनना है। और अपने विकारों को दग्ध बीज करके अपने आप को विकारों से पूर्णतः मुक्त करके और उस दिव्य सत्ता का प्रतिनिधित्व करते भगवान का साम्राज्य इस धरती पर कायम करना है। इतने ऊंचे संकल्प के साथ आप जुड़े हैं और इस पूरे अभियान में PATANJALI YOGPEETH के उद्घाटन से लेकर के अब तक मैं देख रहा हूं, वैसे आदरणीय विजय कौशल जी महाराज जी, पूज्य श्रद्धेय महाराज श्री के साथ भी जब मैं हरिद्वार में आया था तब महाराज जी की एक कथा चल रही थी इधर ऋषिकुल मैदान में, करीब 20 वर्ष पहले की बात कह रहा हूं। तब महाराज जी की कथा हम चुपचाप बैठ करके सुन के आया करते थे। तब से इनके साथ हमारा संबंध है। पूज्य महाराज श्री का बहुत बहुत अभिनंदन है। हमारे संबंध सब महापुरुषों से ऐसे ही बने, हमें नहीं पता था। अब उस समय महाराज जी कथा कर रहे थे, बीस पच्चीस हजार लोग सुन रहे थे, हम चुपचाप सुन के आगे। हमने कहा महाराज जी तो बहुत अच्छा बोलते भी बहुत अच्छा है, गाते भी बहुत अच्छा है। ऐसे मैंने इसी मन से कहा था जब पूज्य बापू यहाँ पर थे कि हम गंगोत्री में थे, तब उस समय तिरानवे चौरानवे की बात है, पूज्य मोरारी बापू कथा कर रहे थे, तो हम सोचते थे कि भाई ये बापू बड़ा जोरदार है, इसको कुछ बात कहनी चाहिए। <laughs> हमको चिट्ठी लिखने की सोच रहे थे। मैंने कहा चिट्ठी लिख तो देंगे लेकिन ये बापू तक पहुंचेगी कैसे? लेकिन अब बापू हम तक पहुंच गए और हम बापू तक पहुंच गए, और ये एक ऐसा प्रेम का संबंध। इस पूरे अभियान में पूज्य दीदी माँ हो, पूज्य विजय कौशल जी महाराज हो, पूज्य मोरारी बापू हो, पूज्य रमेश भाई ओझा जी हो, एक पूज्य गोविंद देवगिरी जी महाराज हो, ऐसे महापुरुष हैं जिनका प्रतिक्षण प्रतिपल आशीष हमारे साथ है और हम उनको अभिन्न मानते हैं। और मुझे लगता है PATANJALI YOGPEETH में जो भी कुछ शुभ होता है उसकी सबसे ज्यादा प्रसन्नता पूज्य दीदी माँ को होती है, पूज्य विजय कौशल महाराज श्री को होती है, पूज्य मोरारी बापू जी को, रमेश भाई ओझा जी को, गोविंद देवगिरी जी को। 16 मई के बाद जब मैंने पूज्य दीदी माँ से बात की तो मैंने दीदी माँ को इतना भावुक, इतना संवेदनशील, इतना करुणा से, वात्सल्य से भरा हुआ कभी नहीं पाया। और मैंने देखा इनका गला रुंध गया, इतना इनके भीतर एक भाव का, प्रेम का, वात्सल्य का अतिरेक। और जो है बस कि स्वामी जी ये जो कुछ घटित हुआ है मेरे पास जो है वो अव्यक्त है, शब्दों के द्वारा उसको कैसे कहें, तो इतना वात्सल्य है इन सबका। और इसीलिए मैंने अंत में दोनों ही महापुरुषों का अपने आशीर्वाद का क्रम रखा। पूज्य विजय कौशल जी महाराज से भी कहूंगा कि वो अपने आशीषों से हम सबको अभिषिक्त करें एक बार, क्योंकि अब बहुत देर हो गई आपको बैठे बैठे। आपकी जोरदार करतल ध्वनि के द्वारा पूज्य विजय कौशल महाराज जी का भी बहुत बहुत अभिनंदन है, जिन्होंने हर पल, जब हम चाहे योग में थे या युद्ध में थे, सेवा में थे या संघर्ष में थे, हर पल हमें आशीष दिया। पूज्य महाराज।